हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। हम गैस पर बिंदी का यूज क्यों करते हैं और हमको कुकर पर गिलास क्यों लगाना चाहिए, मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत ही अच्छी टिप्स है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। क्या होता है फ्रेंड कि जब भी हम जैकेट का यूज करते हैं, यूज करते हुए उसको जब गंदा हो जाता है उसको धुलने का काम करते हैं, तो क्या करते हैं उसको बहुत ही अच्छे से धुलते हैं और बहुत ज़्यादा ध्यान से धुलते हैं, लेकिन तब भी इसमें कुछ ना कुछ ख़राबी निकल आती है। जो जैकेट क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महंगे महंगे मिलते हैं और इसको हम धुलते हुए थोड़ा सा अगर हम लोग लापरवाही कर देते हैं तो ये ज़्यादा जल्दी से ये ख़राब हो जाता है। तो सबसे पहले इसकी चैन ख़राब होती है। तो चैन आप किस तरह से धुले जो आप इसका जो चैन है बिल्कुल भी ख़राब ना हो। जब भी आपको इस तरह से वॉशिंग मशीन में ही हम लोग धुलते हैं, अगर आप इसको हाथ से धुलने वाली हैं तो इस टिप्स का आपको कोई लाभ नहीं होगा। अगर आप इसको वॉशिंग मशीन में धुलेंगे तभी आपको ये टिप्स अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड उसके लिए क्या करना है, जब भी आपको वॉशिंग मशीन में इस तरह की जैकेट डालनी हो तो आप क्या कीजिएगा, पहले जो इसका होता है ना चैन, इस चैन को बंद कर दीजिएगा। अगर आपको चैन को नहीं बंद करेंगी तो ये जो इसका छल्ला होता है ये निकल जाता है, जिससे चैन ख़राब हो जाती है। और हम लोग बार बार इसके चैन लगवाते हैं और ऐसे धुलते हैं, ये ख़राब हो जाती है। तो आप अगर चैन बंद कर देंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा, तब आप वॉशिंग मशीन में इसको धुलिएगा। चलिए फ्रेंड, अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। कुकर का यूज़ तो हर किसी के घर में होता है और हम लोग इसको तो सुबह शाम ही यूज करते हैं, लेकिन कोई कोई इसमें दिक्कत होती है तो ये जल्दी से गैस नहीं बनाती है। क्या होता है फ्रेंड, जब भी इसका रबड़ इस तरह से बड़ा हो जाता है तो कई बार हम क्या करते हैं, रबड़ को फ्रिज में रख देते हैं और जल्दी से ये टाइट हो जाता है, फिर इसको यूज करते हैं। लेकिन अगर आप आपके पास रबड़ नहीं है या आपका जो ये हाथ वाला पार्सन होता है ये भी अगर ढीला हो गया हो तो एक काम कर दीजिए, जिससे बहुत ही जल्दी आपका गैस बन जाएगा। तो आप क्या कीजिए, एक गिलास ले लीजिए। आपको क्या करना है, इस तरह से गिलास नहीं लेना है। हाँ फ्रेंड, जो बड़ा वाला गिलास होता है उसका यूज आपको बिल्कुल भी नहीं करना। यहाँ आपको छोटी वाली जो गिलासिया आती है उसका ही यूज करना है। जो बड़ा वाला गिलास होता है आपको उसको नहीं लेना है। ये छोटी वाली जो गिलासी आती है एकदम से सेट हो जाती है। ये सेट होने के बहुत ही अच्छा तरीका है फ्रेंड। आप अगर आपके कुकर में कोई प्रॉब्लम हो, अगर आप रबड़ नहीं मंगा पा रही हैं, उस समय टाइम नहीं मिल रहा है आपको, तो अगर इस तरह से मंगा लेंगे जो इसका रबड़ वो अच्छे से सीटी बनाने लगेगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है इसका हाथ, तो ये अच्छे से सीटी बनाने लगती है। अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो रही हो और कुछ समय के लिए आप सामान ना मंगवा पाएँ तो इसका यूज ज़रूर कीजिएगा। इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है, बट अच्छे से आपका सीटी बना मतलब बन जाएगा। अगर आपका रबड़ ख़राब हो या जो हत्ता होता है वो ढीला हो गया हो तो आप इस तरह से इसमें गिलासी लगा देंगे तो अच्छे से ये गैस बन जाएगा। उसके बाद में आप अपना जो कुकर है उसको बनवा लीजिएगा। ये टिप आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ।
क्या करना है फ्रेंड, आपको इसमें दो मोजे लगेंगे, इस तरह से आपको ले लेना है। उसके बाद में जो आप रोटियां बनाती हैं चिमचा, उसको इस तरह से आपको ले लेना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से लेने के बाद में आपको क्या करना है, एक कटोरे में थोड़ा सा पानी ले लेना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको पानी लेना है। लेने के बाद में इसको इस तरह से इसमें डिबो देना है। ये देखिए, आपको दोनों मोजा को इसमें इस तरह से डिबो दे मतलब डाल देना। डालने के बाद में इसको अच्छे से इसका जो पानी होता है उसको निचोड़ लेना है। निचोड़ने के बाद में आपको क्या करना है, जो भी चिमटा आपने लिया है उसमें इसको पहना देंगे। हाँ फ्रेंड, आपको इसमें इस तरह से पहना देना है। ये देखिए, एक मैंने बड़ा लिया है और एक मैंने छोटा लिया है। आपका जो पुराना हो आप उसको यूज कीजिएगा, मेरे पास यही पुराना था तो मैंने यही यूज़ किया है, जो काम लायक नहीं है। तो फ्रेंड, इस तरह से आपको करना है और दोनों मोजा इस तरह से इसमें डाल लेना है। जो बड़ा वाला था मैंने उसको इधर लाकर इसमें ही डाल दिया, जो ये अच्छे से सेट हो गया है। अगर आपके पास दोनों छोटे हैं तो आप इसमें रबड़ लगा दीजिए तो ये अच्छे से पकड़ ले मतलब पकड़ लेगा। अब इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत ही अच्छा यूज है फ्रेंड, इसे आप ज़रूर कीजिएगा। तो आपको क्या करना है, जहाँ भी आपको लगता है कि आपका हाथ नहीं जाता है, इससे बहुत ही अच्छे से आप सफाई कर पाएंगे। जैसे दरवाज़ा हो गया, तो हमारे घर में बहुत सारे दरवाजे इस तरह से होते हैं जिसकी सफाई हम लोग नहीं कर पाते हैं। अगर आप इस तरह से यूज करेंगे तो इसके बहुत ही अच्छे से सफाई कर पाएंगे। जैसे अलमारी का हाथ हो गया, और जहाँ जहाँ आपको भी लगे किचन के एरिए में आप इसको कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टिप्स है फ्रेंड, इसे ज़रूर यूज़ कीजिएगा, बहुत ही अच्छा है। मैं तो इस पर्सनली यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा ये लगता है। तो फ्रेंड, ये टिप्स आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अब चलते हैं अपने हम नेक्स्ट टिप्स की तरफ। गैस तो हम लोग यूज करते ही हैं और गैस तो हम लोग रोज़ ही सुबह शाम दोपहर हर टाइम इसको यूज करते हैं ना, क्योंकि क्योंकि हमको लोग कुछ ना कुछ ज़रूर बनाना होता है, चाहे चाय चाहे खाना चाहे जो हो गया, तो उस पर ही बहुत सारे काम हमको करना होता है। तो कभी-कभी फ्रेंड ये होता है कि जब भी हम कुछ खाना बनाते हैं, जो इस बर्तन क्या होता है कि इसमें बहुत ज़्यादा काला हो जाता है, इससे ऐसे धुएँ मतलब रेड कलर के निकलते हैं जिससे बर्तन काले हो जाते हैं। तो वो बर्तन धुलने में बहुत ज़्यादा परेशानी हम लोगों को होने लगती है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बस आपको पाँच रुपये इसमें खर्च करना है। आपको अगर आपके पास हो तो घर पर यूज कीजिए, नहीं वरना ले आइएगा आप बड़ा वाला जो बिंदी आती है उसको ले आइएगा। बिंदी में ये होता है फ्रेंड कि इसमें हल्का सा जो चिपकता है वो रहता है इसमें। अगर आप इसको इस तरह से चिपका कर यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। पहला क्या कीजिए, आप, आप इस तरह से बिंदी लीजिए और अच्छे से इस पर बिंदी इस तरह से चिपका दीजिए।
ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको सारे बर्नर में इस तरह से बिंदी चिपका देनी है। एक पत्ता बिंदी आप इसको यूज कर लीजिएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इससे क्या होता है, ये तो निकलेगा ही, इसको ये तो जल जाएगा, लेकिन जो इसमें हल्का सा जो चिपकने वाला लगता है लिक्विड, वो बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। उससे बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। बहुत ज़्यादा ध्यान से ये वीडियो आप लोग देखिएगा। इस तरह से आपको सारे बर्नर पर इस तरह से लगा देना है। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल आप उसको उसी तरह से इसमें लगा देना है। लगा देने के बाद में आपको क्या करना है, गैस को ऑन कर देना है और इसको फुल मतलब फुल फ्लेम में ऑन कीजिएगा, बिल्कुल भी इसको स्लो मत कीजिएगा। पहले मतलब तेज़ कीजिएगा, उसके बाद में स्लो भी कर दीजिएगा। ये मैंने देखो पहले तेज़ कर लिया है, उसके बाद में इसको स्लो कर लिया है। इस तरह से आपको कर लेना है। करने के बाद में क्या करना है फ्रेंड, इसको बंद कर देना है। बंद करने के बाद में इसकी जो सारी बिंदी होती है, अगर चाहे तो आप निकाल सकते हैं, अगर ना चाहें तो इसको ऐसे लगे रहने दें। जो हल्की सी बिंदी में जो चिपकने वाला लगता है वो अगर इस तरह से आप इसको लगा देंगे तो यकीन मानिए फ्रेंड, जितने भी आपको प्रॉब्लम होगी गैस से वो दूर हो जाएगी। इसकी जो छेद होती है, जो इसका रेड कलर का जो निकलता है और बर्तन काला करता है, वो एकदम से बंद हो जाएगा निकलना। मैंने इसको खुद ट्राई किया है फ्रेंड, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको इससे मिलने वाला है। आपके कोई भी बर्तन नहीं ख़राब होंगे और ना ही जो इसमें रेड कलर के निकलता है ना ही वो निकलेगा। ये बहुत ही अच्छा फ्रेंड है आप सबके लिए और मेरे लिए भी। मेरा भी गैस इस तरह से ही काम कर रहा था क्योंकि पुराना हो गया था तो उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाती है। आप इसको छोटे छोटे टिप्स से इस इस तरह से करेंगे तो ये एकदम से अच्छा हो जाएगा। बहुत ही अच्छा टिप्स है फ्रेंड, इसे आप लोग ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और मेरी इनमें से कौन सी टिप्स आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड मैंने फिर इसको यूज़ किया है, देखिए बर्तन कहीं से भी काले नहीं लग रहे हैं। अगर आप इस तरह से करेंगे तो आपके बर्तन बिल्कुल भी काले नहीं होंगे। ये टिप्स आपको पसंद आए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you.